बैंको कैरियर एकेडमी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारा टाइम एंड वर्क टॉपिक चल रहा था और उसके जो ज़्यादातर कॉन्सेप्ट है वो हम पढ़ चुके हैं। अभी हम पढ़ रहे थे एफिशिएंसी वाले पर्सन। एफिशिएंसी के ऊपर जो बेस्ट पर्सन है वो हम सोल्व कर रहे थे। कुछ एग्जाम्पल हमने इससे पहले वाले क्लास में भी किए थे। तो उसमें मैंने आपको क्या बताया था एफिशिएंसी वाले में, एक तो ये कि एफिशिएंसी बराबर होता है टोटल वर्क, कुल कार्य बटे लिया गया समय, टेकन टाइम है। अगर आपको टोटल वर्क है, टोटल वर्क अगर समान है, टोटल वर्क क्या है, समान है, तो एफिशिएंसी और टाइम का जो रेशियो होता है वो क्या होता है, उल्टा हो जाता है, रिवर्स हो जाता है। और इस पर बेस्ड हमने प्रश्न पिछली क्लास में भी किए थे, जैसे ए और बी है, ठीक है, तो उसके समय का अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन है, तो उनकी एफिशिएंसी का अनुपात कितना हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तीन अनुपात दो हो जाएगा। ये हमने पिछली क्लास में भी सीखा था। तो एक तो मैंने आपको ये बताया था। दूसरा ये है कि टोटल वर्क निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल वर्क बराबर कितना हो जाएगा, टोटल वर्क बराबर हो जाएगा एफिशिएंसी इंटू लिया गया समय, टेकन टाइम। तो अभी इसके ऊपर ज़्यादा बेस्ट पर्सन है वो हम कर रहे हैं, यानी टोटल वर्क निकालना। टोटल वर्क निकालने के लिए क्या करेंगे, हमें एफिशिएंसी चाहिए और जिसकी एफिशिएंसी है उसी का टाइम चाहिए कि वो आदमी उस काम को करने में कितना समय ले रहा है। ए है वो किसी काम को तीस दिन में करता है, तो आपको पता होना चाहिए कि ए की एफिशिएंसी है कितनी। ए की एफिशिएंसी अगर चार है तो टोटल काम हो जाएगा एक सौ बीस है। ये आपको दिया गया है कि ए प्लस बी मिलकर किसी काम को करते हैं बीस दिन में, बीस दिन में, तो बताओ कि टोटल काम, तो टोटल काम के लिए अगर ए प्लस बी करते हैं बीस दिन में तो ए प्लस बी की एफिशिएंसी निकालो। मान लीजिए ए प्लस बी की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच है, तो ये हंड्रेड। अभी हम ये वाला कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, उसी के ऊपर प्रश्न सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। इससे पिछले वाले क्लास में भी हमने ऐसे प्रश्न किए थे और अगर आपने पहले वाला वीडियो देखा तो आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। नाइन्टी वन का क्या है, किसी समय में ए बी से आधा काम करता है, ए हो बी से आधा काम करता है, तो इसका मतलब एफिशिएंसी का अनुपात आपको दे रखा है, ए है वो बी से आधा काम करता है। अब आप बोलोगे कि यहां पर तो काम करता है तो आप एफिशिएंसी कैसे बता रहे हो, यहां पर तो बात क्या की गई, काम की बात की गई, क्षमता की बात थोड़ी की गई है। अगर वो ऐसे बोलता कि ए बी से आधा आधा क्षमता उसकी, ए की बी से आधी क्षमता है, एफिशिएंसी उसकी क्या हाफ है, तब समझ में आता। लेकिन यहाँ पर तो आधा काम बोला गया है, तो इस काम को आप एफिशिएंसी कैसे बोल सकते हो, ऐसे बोल सकते हैं एफिशिएंसी बराबर होता है टोटल वर्क बटे लिया गया समय, टेकन टाइम, ठीक है। अब ये बोला गया है कि यहाँ पर किसी समय में, यानी निश्चित समय की बात कर रहा है, जितना टाइम इसको लग रहा है उतना टाइम इसको लग रहा है, यानी टाइम तो यहाँ पर हम कंसीडर नहीं करेंगे। अब ये ई किसके ऊपर डिपेंड करेगा, डायरेक्ट काम के ऊपर डिपेंड करेगा, और ये दोनों क्या समानुपाती है, यानी समान है, रिवर्स नहीं है, समानुपाती है। तो जो टाइम कुल कार्य का टोटल वर्क का जो रेशियो है वही रेशियो किसका बन जाएगा, एफिशिएंसी का बन जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। ए है वो बी से आधा काम करता है, बी अगर मान लीजिए दो काम करता है तो ए कितना करता है, वन करता है। ये वर्क का है और ये क्या बन जाएगा, एफिशिएंसी का रेशियो बन जाएगा।
सी उसी समय में ए तथा बी से आधा काम करता है, सी है उसी समय में, सी है वो ए प्लस बी से आधा काम करता है, ये दो काम करते हैं तो एक करेगा और ये क्या बन जाएगा, इनकी एफिशिएंसी का रेशियो बन जाएगा क्योंकि समान समय में कर रहे हैं। यदि सी अकेला उसी काम को 40 दिन में पूरा करता है तो तीनों मिलकर उस काम को कितने समय में करेंगे। अब ये देखो हमें निकालना क्या है, मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि इन प्रश्नों में सबसे पहले ये देखिए कि निकालना क्या है, तीनों मिलकर उस काम को कितने समय में पूरा करेंगे। तो तीनों मिलकर, तो सबसे पहले हमें चाहिए कि टोटल काम है कितना, कितना काम करवाना है और किससे करवाना है, तीनों से, तो तीनों की क्षमता निकालो। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, टोटल वर्क निकालने के लिए आपको किसी ना किसी का एक टाइम देगा। सी अकेला उस काम को 40 दिन में करता है, तो बताओ सी एक दिन में कितना करता है, सी एक दिन में करता है एक, तो यह हो जाएगा 40 यूनिट, ये हो जाएगा टोटल वर्क, ठीक है। एक दिन में करता है एक यूनिट है। अब काम कितना करवाना है, 40 करवाना है, किससे करवाना है, तीनों से करवाना है, तीनों की क्षमता कितनी है, दो प्लस एक तीन, यानी A plus B plus C, तो आ जाएगा तेरह सही एक बटा तीन दिन, तेरह सही एक बटा तीन दिन। इसका तो हमें जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है। अगर आपसे पूछता ए या बी कितने दिन में करेगा, तब फिर हमें उसकी जरूरत पड़ती है उधर वाले की। अगला प्रश्न है, ए बी तथा सी एक साथ किसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकते हैं। ए प्लस सी की कार्य क्षमता बी से दोगुनी है तथा ए प्लस बी की कार्य क्षमता सी से तीन गुनी है, तो ए अकेला उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। देखो ए को करना है, ये काम किससे करवाना है, ए अकेले से करवाना है, तो ए अकेले की एफिशिएंसी चाहिए और टोटल वर्क चाहिए जितना काम हमें करवाना है। तो आपको दे रखा है कि A plus C, A plus C की जो कार्य क्षमता है वो बी से दोगुनी है, तो ये टू रेशियो वन ये एफिशिएंसी, ठीक है। फिर क्या बोला गया है कि ए प्लस बी की, ए प्लस बी की कार्य क्षमता वो सी से तीन गुनी है, तो ये इनका होगा, ठीक है। ए बी सी एक साथ काम को तीस दिन में करते हैं, हमें किसकी चाहिए, एक ही चाहिए, एक ही एफिशिएंसी चाहिए। तो अब एक ही एफिशिएंसी कहां से आएगी, यहां से तो एक ही एफिशिएंसी नहीं आ रही है, यहां से एक ही एफिशिएंसी नहीं आ रही है। अगर, अगर वो पर्सन में आपसे पूछता कि बी की एफिशिएंसी वो बी कितने दिन में करेगा, अगर आपसे पूछता कि बी है इस काम को कितने दिन में करता, तो हम आसानी से निकाल लेते, हमें इसको छेड़ने की जरूरत भी नहीं पड़ती, हम यहां से पर्सन सोल्व कर देते। क्यों, कैसे करते, तीनों मिलकर करते हैं तीस दिन में, तीनों मिलकर करते हैं तीस दिन में, तो यहां से तीनों की एफिशिएंसी कितनी है, दो प्लस एक तीन, एक दिन में करेंगे तीन यूनिट, तीस दिन में करेंगे नब्बे, नब्बे में भाग दे देंगे एक का, तो बी का काम आ जाएगा। अगर वो आपसे पूछता कि बताओ सी उस काम को कितने दिन में करेगा, तो हम क्या करते, उधर वाले को छेड़ते भी नहीं, हम इससे करते। A plus B plus C की क्षमता हो जाएगी चार, एक दिन में, तीस दिन में एक सौ बीस, एक सौ बीस में भाग दे देंगे एक का, तो एक सौ बीस दिन आ जाता। अगर आपसे पूछता बी और सी के अकेले के बारे में, यहां से पूछा क्या, ए पूछा है, तो अब ए का तो मान निकालना पड़ेगा।
तो अब एक के लिए तो आपको दोनों का यूज करना पड़ेगा, क्योंकि ए इसमें बीच शामिल होगा, इसके साथ शामिल होगा। तो अब इसको कैसे करेंगे, उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है। अब देखिए ए को निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से तीनों का सम कितना, A plus B plus C कितना तीन है, यहाँ से A plus B plus C कितना चार है, ये चार है वो तीन है, ये दोनों इक्वल नहीं है। भाई तीनों की क्षमता तो बराबर होनी चाहिए, तो बराबर होने करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से कंपैरिजन के लिए हम इसको चार से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तीन से, तो ये यहाँ से आ जाएगा थ्री आ जाएगा, यहाँ से आ जाएगा नाइन, अभी कितना होगा बारह हो गया। इसको चार से मल्टीप्लाई करें चार और ये कितना आ गया आठ आ गया। अब आपके पास में ए की क्षमता आसानी से आ जाएगी। अब आप निकाल सकते हो ये ए बी है सी है, बताओ बी की क्षमता कितनी चार, यहाँ से सी की क्षमता कितनी तीन है। अब देखो ए प्लस बी कितना नौ है, तो इसका मान अगर चार है तो कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। यहाँ से आप देख लो ए प्लस सी कितना आठ है, सी का मान कितना है तीन है, तो ये कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा। अब तीनों की क्षमता आपके पास में आ गई है। क्या दे रखा है, तीनों मिलकर उस काम को तीस दिन में करते हैं, तो बताओ कि तीस दिन में काम करते हैं तीनों मिलकर, तीनों की क्षमता कितनी है बारह, ये टोटल काम हो जाएगा। ये काम करवाना किससे, ए अकेले से करवाना है, तो ए की क्षमता कितनी है पांच है, इससे भाग दे देंगे तो सेवेंटी टू डेज आ जाएगा, सेवेंटी टू डेज आ जाएगा, ठीक है। और देखो मैंने आपको पहले बताया भी था ना, अगर आपको अकेले बी की निकालनी हो, अकेले बी की निकालनी हो तो आप तीस गुणा बारह में भाग दे दो चार का, तो कितना आ जाएगा नब्बे आ जाएगा। यहां से हमारा एल काम भी कितना आया था नब्बे आया था, दो प्लस एक तीन, तीन को गुणा करेंगे तीस से तो नब्बे, नब्बे में भाग देंगे एक का तो नब्बे आएगा। यहाँ पर तीन प्लस एक चार, चार को गुणा करेंगे तीस से तो एक सौ बीस, एक सौ बीस में भाग देंगे एक का तो एक सौ बीस। वहां से हमारा सी का काम का कितना दिन आ रहा था एक सौ बीस आ रहा था। यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो टोटल काम है तीस गुणा बारह, किससे करवाना सी से करवाना, सी से काटोगे तो तीन से काटोगे तो दस, दस गुणा बारह एक सौ बीस, ठीक है। ये मैं बता रहा हूं जब सी और बी का निकालना हो, यहां से भी निकाल सकते हैं और आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, लेकिन आपसे ए का पूछ लिया तो ए का आप एफिशिएंसी निकालना पड़ेगा आपको। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं, ठीक है। इस पर प्रश्न के माध्यम से मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं कि अगर आपको एस, इस प्रकार से प्रश्न दे रखा है और आपको यहां से बी का मान पूछता है बी कितने दिन में करेगा, तो डायरेक्ट आप इस वाली इक्वेशन से निकाल सकते हो, आपको इसको छेड़ने की जरूरत भी नहीं है। अगर आपसे पूछता सी वाला तो आप इसको छेड़ने की जरूरत नहीं, यहां से निकाल सकते हो क्योंकि सी की क्षमता आपके पास में यहां से आ जाएगी। लेकिन इसने ए का पूछ लिया तो ए की तो ना तो यहां से आ रही है ना यहां से आ रही है। अब आपको दोनों को मर्ज करना पड़ेगा, मर्ज करने के लिए इनका सम इक्वल होना चाहिए। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न है ए और बी किसी काम को सी के आधे समय में कर सकते हैं। अब यहां पर आधा समय आ गया है, अब यहां पर आ गया टाइम आपका है, ठीक है, आधे समय की बात कर रहा है तो मैं यहां लिख लेता हूं कि ए प्लस बी है वो किसी काम को सी के आधे समय में, बताओ सी उस काम को करता है दो में, तो ए प्लस बी करेंगे एक में, ये किसकी बात कर रहा है टाइम की, तो इसका एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी उल्टी हो जाएगी, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। जबकि बी और सी उसी काम को ए के एक बटा तीन समय में करते हैं, बी और सी, तो बी प्लस सी उस काम को ए के एक बटा तीन में, ये काम समय की बात करें एक बटा तीन समय में, ये अगर तीन है इसका एक बटा तीन कितना हो जाएगा एक, ये टाइम की बात करें तो इसकी एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। यदि वे तीनों एक साथ काम करें तो काम बीस दिन में समाप्त हो जाता है, तो वो तीनों अलग अलग उस काम को कितने दिन में करेंगे, तीनों अलग अलग उस काम को कितने दिन में करेंगे, तो तीनों का निकालने के लिए क्या करेंगे, हमें तीनों की एफिशिएंसी चाहिए। हालांकि हम ऑप्शन से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको तीनों निकाल कर बताऊंगा, ठीक है। अब आपके पास में दो इक्वेशन बन गई है, ठीक है। तो अब हमें तीनों का निकालना है, तो हमें यहाँ से एक ही एफिशिएंसी तो ये मिल गई है, ये इनकी मिल गई है, लेकिन हमें तीनों की चाहिए, ए बी सी तीनों की चाहिए, तो यहाँ से इनका सम कितना है, इसका एफिशिएंसी का सम कितना, तीन है। देखो आपको हमेशा एफिशिएंसी ही जोड़नी है, एफिशिएंसी से ही मल्टीप्लाई करना है और एफिशिएंसी को ही इक्वल करना है, टाइम को इक्वल नहीं करना। दो प्लस एक तीन हो जाएगा, यहाँ से कितना हो जाएगा तीन प्लस एक चार हो जाएगा, तो दोनों का सम तो बराबर होना चाहिए, अलग अलग नहीं हो सकता। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तीन से, इसको मल्टीप्लाई करेंगे चार से, चार से मल्टीप्लाई किया तो चार और ये आठ, इधर तीन से मल्टीप्लाई किया तो तीन और नौ। अब आपके पास में तीनों की क्षमता आ गई है, ए बी और सी तीनों की क्षमता आपके पास में आ गई है। तो यहाँ से ए का मान कितना है तीन आया, वहां से सी का मान कितना है चार आया, तो अब बी का निकालना है। तो देखो बी प्लस सी कितना नौ है, सी का मान कितना चार है, तो बी का कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा। वहां से आप देख सकते हो ए प्लस बी कितना आठ है, ए प्लस बी कितना आठ हो गए ना, ठीक है। तीनों एक साथ काम करें तो बीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। अब आपके पास में आ गया कि तीनों अगर काम करते हैं तो बीस दिन में कर सकते हैं, तो बताओ बीस दिन में तीनों काम करेंगे, तीनों की क्षमता कितनी है बारह है, ये टोटल काम हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा टोटल काम हो जाएगा। अब तीनों अलग अलग कितने दिन में करेंगे, तो ए को करवाना है, तो ए को करवाना है तो इसे तीस तीन से भाग दे दो तो अस्सी दिन में ए करेगा, अस्सी दिन में। फिर किससे करवाना है बी से करवाना है, तो इसमें भाग दे दें किससे पांच से, तो कितना आ जाएगा अड़तालीस आ जाएगा। और सी से करवाना है तो इसमें भाग दे देंगे चार से, तो साठ आ जाएगा। यह आपका आंसर आ जाएगा अस्सी अड़तालीस साठ, अस्सी अड़तालीस साठ, ऑप्शन बी इसका राइट होगा, अस्सी अड़तालीस साठ। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। अजय तथा विजय साथ मिलकर किसी काम को दस दिन में पूरा करते हैं। यदि अजय अपनी एक बटा दो कार्य क्षमता से काम करता है तथा विजय अपनी पांच गुना कार्य क्षमता से काम करता है, तो वे दोनों काम को निर्धारित समय के पचास प्रतिशत समय में पूरा कर लेते हैं। ज्ञात कीजिए विजय उसी काम को पूरा कितने समय में करेगा या कितना समय लेगा। जैसे जैसे पर्सन बोल रहा है वैसे वैसे आपको करना है। हम एफिशिएंसी वाली टाइप पढ़ रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। अजय तथा विजय साथ मिलकर किसी काम को दस दिन में करते हैं।
अभी मैंने आपको क्या बताया था, हमें टोटल वर्क निकालना है। टोटल वर्क निकालने के लिए कौन काम करता है, टोटल काम दस दिन में करते हैं कौन, अजय और विजय। तो हमें अजय और विजय की क्या चाहिए, एफिशिएंसी चाहिए। हमारे पास में एफिशिएंसी है नहीं, नहीं है तो क्या बात हुई, हम अपनी तरफ से मान लेंगे। अगर नहीं दे रखा तो क्या हुआ, हम अपनी तरफ से मान लेंगे। तो माना अजय की जो एफिशिएंसी है वो स्मॉल ए है और विजय की जो एफिशिएंसी है वो स्मॉल we है। दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे, ए प्लस वी यूनिट करेंगे। दोनों इस काम को कंप्लीट करते हैं दस दिन में। ये टोटल वर्क हो गया। ये क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया। यदि अजय अपनी एक बटा दो कार्य क्षमता से, अजय की क्षमता कितनी ए है उसका एक बटा दो तो ए बाई टू हो जाएगा, प्लस विजय अपनी पांच गुना कार्य क्षमता से, विजय की क्षमता कितनी है वी है तो ये पांच वी है। अगर वो इस तरीके से काम करते हैं तो काम है निर्धारित समय से फिफ्टी परसेंट में हो जाता है। निर्धारित समय कितना है इसका दस है, दस का फिफ्टी परसेंट कितना हो जाएगा पांच, यानी पांच दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। ये टोटल वर्क है, ये टोटल वर्क है, और टोटल वर्क तो क्या होगा, इक्वल होगा दोनों का, सेम ही तो काम कर रहे हैं, तो यहाँ से आ जाएगा टू आ जाएगा। अब आपके पास में यहाँ से इनकी एफिशिएंसी का रेशियो आ जाएगा। एफिशिएंसी निकालोगे two A plus two V equal हो जाएगा A by two plus five V है, ठीक है। तो ए बाई टू इधर जाएगा तो आपके पास में आ जाएगा थ्री ए बाई टू, भाई दो में से माइनस कर दोगे आधा तो तीन बटा दो बचा ना, और इधर से आ जाएगा थ्री वी आ जाएगा, ठीक है, इससे कैंसिल हो जाएगा तो ए बट्टे वी बराबर हो जाएगा दो बट्टे एक। यानी ए और वी का हमने क्या निकाल लिया, रेशियो निकाल लिया। ए और वी का क्या निकाला, रेशियो। ऐसे समझ में नहीं आया तो आप ऐसे देख लो, यहाँ पर देखो तीन से तीन काट दिया, यहाँ पर बचा ए बटे में दो बराबर है वी है, तो ए बराबर हो जाएगा टू वी. तो आपको क्या निकालना है, ए और वी का रेशियो निकालना है, तो ए का निकालना तो ये टू हो जाएगा और ये हो जाएगा वन। ये इसकी एफिशिएंसी का रेशियो हो गया दो अनुपात एक, ठीक है। क्या पूछा है इसमें, ज्ञात कीजिए विजय उसी काम को पूरा करने में कितना समय लेगा। अब विजय की एफिशिएंसी आपके पास में आ गई है, लेकिन अजय और विजय मिलकर उस काम को दस दिन में करते हैं, दस दिन में करते हैं तो सबसे पहले टोटल वर्क निकालो। टोटल वर्क है अजय और विजय मिलकर एक दिन में कितना करेंगे, तीन काम करेंगे, एक दिन में करेंगे तीन है, तो टोटल काम करते हैं दस दिन में, टोटल काम हो गया। अब ये काम किससे करवाना है, विजय से करवाना। विजय की क्षमता कितनी, एक है, तो आ जाएगा तीस दिन लेगा। कितने दिन लेगा, तीस। ऑप्शन डी इसका राइट होगा, ऑप्शन जो डी इसका राइट होगा। जैसे जैसे पर्सन की लैंग्वेज आपको वैसे वैसे करना है। अगला प्रश्न देखिए नाइन्टी फाइव का है। देखो हम एफिशिएंसी वाला टाइप पढ़ रहे हैं अभी, अभी हम पढ़ रहे हैं एफिशिएंसी वाला टाइप है, उसके बाद में आएगा एमडीएस फॉर्मूला वाला। ए तथा बी एक साथ काम करके किसी काम को पांच दिन में पूरा करते हैं। यदि ए अपनी कार्य क्षमता की दुगनी क्षमता से कार्य करे, बी अपनी कार्य क्षमता की एक बटा तीन क्षमता से कार्य करे तो काम तीन दिन में पूरा हो जाता है। ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। अब ये सेम वैसा ही पर्सन है, इस पर्सन को आप खुद ट्राई कीजिए। अभी जो मैंने प्रश्न किया था इससे पहले वाला सेम वैसा ही प्रश्न है। आपको एफिशिएंसी नहीं दे रखी तो क्या बात हुई, एफिशिएंसी हम खुद मान लेंगे, ठीक है। आप ट्राई कीजिए इस प्रश्न को, ठीक है।
ए तथा बी सात काम करें किसी काम को पाँच दिन में करते हैं, तो माना ए की क्षमता कितनी है, स्मॉल ए है, इसकी कितनी है, स्मॉल बी है, पाँच दिन में करते हैं तो टोटल काम ही हो गया। यदि ए अपनी कार्य क्षमता की दुगुनी से तो ये टू ए हो जाएगी, बी अपनी कार्य क्षमता का एक बटा तीन है तो ये स्मॉल बी बाई थ्री हो जाएगा। और क्या दे रखा है, अब कार्य वो तीन दिन में समाप्त हो जाता है, तीन दिन में समाप्त हो जाता है तो थ्री। अब इसको सोल्व कर लेंगे, यहाँ से आ जाएगा five A plus five B equal हो जाएगा सिक्स ए प्लस बी, तो ए बराबर हो जाएगा फोर बी, तो ए अनुपात बी कितना हो जाएगा, चार अनुपात एक हो जाएगा, चार अनुपात एक हो जाएगा। ए और बी की एफिशिएंसी आपके पास में आ गई, फोर रेशियो वन आ गया है। अब आपको क्या दे रखा है इसमें, ए तथा बी साथ काम करके इसको पांच दिन में कर सकते हैं, पांच दिन में कर सकते हैं ए और बी मिलकर पांच दिन में। अब या तो आप इसमें रख दो, टोटल वर्क आपका यहां से आ जाएगा, या फिर आप ए और बी का मान इसमें रख दो, दोनों में से किसी में रख दो, इसका आंसर सेम आएगा। तो ए प्लस बी है वो एक दिन में कितना करते हैं, चार प्लस एक पांच, और पांच दिन में कितना करेंगे पच्चीस। टोटल काम कितना है, पच्चीस यूनिट है। अब ये काम करवाना है किससे, ए अकेला उस काम को, तो ए की क्षमता कितनी है, चार है, तो छह से एक बटा चार दिन में, छह सही एक बटा चार दिन, ऑप्शन ए इसका राइट होगा। जैसे जैसे पर्सन की लैंग्वेज दे रखी है वैसे वैसे आपको करना है। अगला प्रश्न है 96 का, दो अलग अलग कार्य क्षमताओं वाले टाइपिस्ट एक साथ मिलकर किसी काम को 6 मिनट में पूरा करते हैं। एक साथ मिलकर वो 6 मिनट में काम पूरा करते हैं। यदि पहला टाइपिस्ट अकेला 4 मिनट काम करता है, उसके बाद दूसरा टाइपिस्ट अकेला 6 मिनट काम करता है, तो काम का 1/5 भाग शेष रह जाता है। उसके बाद क्या होता है, 1/5 भाग शेष रह जाता है। तो ज्ञात कीजिए कम क्षमता वाला टाइपिस्ट अकेला कितने समय में काम को पूरा करेगा। आपको देखो मिक्स दे रखा है कि दो मिलकर 4 मिनट में करते हैं, यहाँ पर डे की जगह आवर्स की जगह मिनट दे दिया, कोई बात नहीं। पहला टाइपिस्ट करता है 4 मिनट काम करता है, दूसरा करता है 6 मिनट। इतना करने के बावजूद भी क्या है कि 1/5 भाग शेष रह गया है। कैसे करेंगे, दो टाइपिस्ट है ए प्लस बी, ठीक है, और दोनों मिलकर है वो इस काम को चार छह मिनट में करते हैं, छह मिनट में करते हैं, छह मिनट में करते हैं। माना टोटल वर्क कितना है, 6 यूनिट है, टोटल वर्क कितना है, 6 यूनिट है। तो बताओ कि एक मिनट में कितना करेंगे, 1 यूनिट करेंगे, 1 यूनिट पर मिनट, ये इसकी क्षमता हो जाएगी। ये चीज क्या हो जाएगी, एफिशिएंसी हो जाएगी। एफिशिएंसी यही तो होती है कि जो दिया गया टाइम है उसके 1 यूनिट में कितना काम होता है, पर डे है या पर मिनट है, पर सेकंड है, पर आवर है, जो भी है। तो एक मिनट में कितना करता है, 1 यूनिट करता है, 6 मिनट में कितना करेगा, 6 यूनिट। ये हमारा एफिशिएंसी हो गई, ठीक है। फिर क्या बोला गया है कि पहला टाइपिस्ट है, पहला टाइपिस्ट है वो 4 मिनट करता है। पहला टाइपिस्ट कौन है, ए है। दूसरा टाइपिस्ट कौन है, बी है। हमने मान लिया इसको, ठीक है। ये 4 मिनट काम करता है, ये 4 मिनट काम करता है। दूसरा टाइपिस्ट काम करता है 6 मिनट है। हम इसको 6 नहीं लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे 4 प्लस 2 मिनट, ऐसा क्यों लिखेंगे? क्योंकि मैं ऐसे प्रश्न हम दो तीन पहले कर चुके हैं। मैंने आपको बताया था हमारे पास में ना तो ए अकेले की क्षमता है, ना हमारे पास में बी अकेले की एफिशिएंसी है। अगर इनकी अकेले अकेले की एफिशिएंसी होती तो हम आसानी से कर लेते, इसका चार दिन का माइनस कर दो, इसका छः दिन का कर दो, लेकिन हमारे पास में इसकी मिलाकर है, इन दोनों की पता है हमें। तो क्या करेंगे, हमारे पास में यह है कि ये इन दोनों को मिला दिया, ए प्लस बी है वो एक मिनट में करते हैं, एक यूनिट है, दोनों चार मिनट में कितना करेंगे, चार से सॉरी एक से मल्टीप्लाई कर देंगे तो चार यूनिट है। इन दोनों ने कितना काम कर दिया, चार यूनिट काम कर दिया है। तो ए का चार मिनट खत्म हो गया, बी का चार मिनट खत्म हो गया, अब बचा कितना, बी का दो मिनट। अभी तक हमने बी के दो मिनट का काम कंसिडर नहीं किया है, हमने ए का काम कंप्लीट कर लिया, बी का काम चार मिनट वाला कर लिया, अभी बी का दो मिनट का काम अभी और बाकी बचा हुआ है। अब देखो टोटल काम कितना, छह है, उसका एक बटा पांच भाग शेष रह जाता है, यानी कब रह जाता है, छह मिनट काम करने के बाद में। अभी तक इसने चार मिनट काम किया, दो मिनट तो अभी काम नहीं किया है। तो अगर टोटल काम इसका सिक्स यूनिट है तो उसका एक बटा पांच भाग शेष रह जाता है, इसका मतलब एक पॉइंट दो यूनिट शेष रह जाती है, एक पॉइंट दो यूनिट शेष रह जाती है। तो इसमें से माइनस कर देंगे एक पॉइंट दो यूनिट, यानी चार पॉइंट आठ यूनिट काम हो चुका है। कितना काम हुआ, चार पॉइंट आठ यूनिट काम हुआ है। यहां पर कितना काम हो गया, चार यूनिट काम हो गया है। इसका मतलब अभी पॉइंट आठ यूनिट काम होना बाकी अभी बचा हुआ है, पॉइंट आठ यूनिट काम होना अभी बाकी बचा हुआ है। और ये काम कौन करेगा, ये करेगा बी करेगा, और कितनी देर में करेगा, दो मिनट में करेगा। तो बताओ बी की क्षमता कितनी हो जाएगी। बी की क्षमता का मतलब क्या होता है, एफिशिएंसी का मतलब जो मिनट है उसकी पर मिनट में, दो मिनट में इतना करता है तो बताओ एक मिनट में कितना करेगा, पॉइंट चार यूनिट। उम्मीद करता हूं समझ में आया होगा। एक मिनट में कितना करेगा, पॉइंट चार। तो हमारे पास में आ गया है कि इसकी जो एफिशिएंसी है वो पॉइंट चार है, इसकी एफिशिएंसी कितनी है, पॉइंट छह है। दोनों को मिलाओगे तो कितना हो जाएगा, वन यूनिट हो जाएगा। क्या पूछा आपसे, कम कार्य क्षमता वाला टाइपिस्ट है, कम कार्य क्षमता वाला कौन है, बी है। कितने समय में काम को पूरा करेगा, टोटल काम कितना है, छह यूनिट है। किससे करवाना है, बी से करवाना है, बी की कितने, पॉइंट चार है। हटाओगे तो ये जीरो और ये पंद्रह, पंद्रह मिनट, ऑप्शन बीस का राइट होगा। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आएगा। जैसे जैसे पर्सन की लैंग्वेज है वैसे वैसे लिखते जाओ। और यहां पर आपको बस इस याद ये रखना है, हमारे पास में मिक्स करके इनकी एफिशिएंसी है तो ऐसे ऐसे इसको लिखेंगे। और इससे पहले भी हमने दो तीन पर्सन ऐसे किए हैं। अगला प्रश्न देखिए 97 का, एक ठेकेदार ए बी तथा सी को काम पर लगाता है, वे उस काम को 10 दिन में पूरा करते हैं, यानी 10 दिन में काम को पूरा करते हैं। वे एक साथ काम शुरू करते हैं तथा सी केवल पहले 3 दिन कार्य करता है, जबकि इन 3 दिनों में कुल कार्य का 37% कार्य हो जाता है। भाग क्या किया कि सी केवल तीन दिन कार्य करता है, तो इन तीन दिनों में कुल कार्य का 37% हो चुका है। बचा हुआ कार्य, बचा हुआ कितना, 63% है। ए और बी मिलकर समाप्त करते हैं, ज्ञात करो वे अलग-अलग कितने दिनों में इस कार्य को पूरा कर लेंगे। यदि ए का आठ दिन का कार्य बी का चार दिन का कार्य बराबर है, ए का आठ दिन का कार्य बराबर है बी के चार दिन के कार्य के बराबर है, तो अब इसको हम कैसे करेंगे? सबसे पहले इसके पर्सन को समझना, आपको पर्सन की लैंग्वेज के अनुसार चलना है आपको बस, और कुछ भी नहीं करना है। एक ठेकेदार है, वो ए बी सी को काम पर लगाता है, वे उस काम को दस दिन में पूरा करते हैं, यानी तीनों मिलकर है उस काम को दस दिन में पूरा कर देते हैं। A plus B plus C वो दस दिन में कर देते हैं। टोटल टाइम कितना लेते हैं, दस दिन लेते हैं, ठीक है। अब वो काम कैसे कैसे करते हैं इसमें दे रखा, वे एक साथ काम शुरू करते हैं तथा सी केवल पहले तीन दिन कार्य करता है, जबकि इन तीन दिनों में सैंतीस परसेंट हिस्सा होगा। इसका मतलब ये कहना चाह रहा है कि जो ए बी और सी हैं, इन्होंने तीन दिन में, इन्होंने तीन दिन में इस कार्य का सैंतीस परसेंट हिस्सा कंप्लीट कर लिया, सैंतीस परसेंट हिस्सा कंप्लीट कर लिया। तो बताओ तीनों ने एक दिन में कितना काम किया? तीनों ने एक दिन में काम किया यहाँ पर सैंतीस परसेंट बाई थ्री, या परसेंट हटाना चाहो तो हटा सकते हैं, सैंतीस परसेंट बाई थ्री, या परसेंट हटा दो सैंतीस बटा तीन है। समझ में आया होगा कि एक दिन में कितना काम किया। और मैंने आपको बताया था कि एफिशिएंसी का मतलब क्या होता है, जो डे दे रखा पर डे निकाल लो, आवर दे रखा तो पर आवर है, यहाँ पर दिनों की बात चल रही है, तो ये तीनों की क्षमता हो गई सैंतीस बटे तीन परसेंट, ठीक है। बाद में क्या दे रखा है, बचा हुआ कार्य ए और बी मिलकर समाप्त करते हैं। बचा हुआ कार्य बताओ सैंतीस परसेंट कार्य हो चुका है, तो बचा कितना, सिक्सटी थ्री परसेंट बचा, सिक्सटी थ्री परसेंट कार्य बचा हुआ है। ये कौन करेंगे, बी और सी करेंगे, बी और सी है। और कितने दिन में करेंगे, बी और सी ये कार्य करेंगे सात दिन में। क्यों, टोटल कार्य होता है दस दिन में, तो इन तीनों ने मिलकर यहां पर तीन दिन कार्य तो कर लिया, तो बताओ बचा कितना, सात दिन बचा। तो बताओ एक दिन में कितना करेंगे, इससे भाग दे देंगे नौ परसेंट आ जाएगा। बी प्लस सी की एफिशिएंसी कितनी है, नौ परसेंट है, और A plus B plus C की एफिशिएंसी कितनी है, सैंतीस बटा तीन परसेंट है। आपको क्या दे रखा है, ए का आठ दिन का कार्य, ए का जो आठ दिन का कार्य है बराबर है बी के चार दिन के कार्य के बराबर है। तो यहां से ए और बी का जो रेशियो आ जाएगा वन रेशियो टू का हो जाएगा, एफिशिएंसी का रेशियो वन रेशियो टू का। कित-, किसका है, ए का और बी का सही है, ठीक है। ये ए और बी का रेशियो हो जाएगा वन रेशियो टू हो जाएगा। और यहां से आपके पास में सी का मान उसका माना जाएगा, ए का माना जाएगा, ए का एफिशिएंसी आप निकाल सकते हो। किसका पूछा इसमें, ज्ञात करे हुए अलग अलग इस काम को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। तो अलग अलग इसका मतलब आपको ए की भी एफिशिएंसी चाहिए, बी की भी चाहिए और सी की भी चाहिए।
ये यहाँ पर ए और बी मिलकर करते हैं, ए और बी मिलकर उस काम को समाप्त करते हैं, तो यहाँ पर ए और बी आएगा, ए प्लस बी आएगा, ठीक है। ये यहाँ पर गड़बड़ हो रही थी, ये ए और बी मिलकर उस काम को करते हैं तो ए प्लस बी यहाँ पर आएगा नौ परसेंट, ठीक है। अब ठीक है, ठीक है। तो अब यहाँ से आपको दे रखा है कि इनका जो रेशियो कितना है, वन रेशियो टू का है क्षमता का, ए प्लस बी का कितना है नौ परसेंट है, और इसका अनुपात यहाँ पर कितना दे रखा है, अनुपात दे रखा है वन रेशियो टू का, इसका मतलब कितना हो जाएगा तीन बराबर नौ परसेंट है, तो एक बराबर हो जाएगा तीन परसेंट, तो ये कितना हो जाएगा थ्री परसेंट और ये सिक्स परसेंट है। तो ए का आपके पास में आ गया है, ए की क्षमता आ गई है, बी की क्षमता आ गई है, सी की, ए की क्षमता कितनी है तीन परसेंट है, बी की क्षमता कितनी है छः परसेंट है, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा नौ आ जाएगा। और सी की क्षमता यहाँ से निकाल लेंगे, A plus B plus C की क्षमता है सैंतीस बटे तीन, सैंतीस बटे तीन में से माइनस कर देंगे, ए प्लस बी की क्षमता नौ माइनस कर देंगे तो एलसीएम आ जाएगा तीन, नौ गुणा तीन सत्ताईस, यानी बचेगा दस बटे तीन, तो ये कितना हो जाएगा दस बटे तीन परसेंट। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अब परसेंट में काम चल रहा है तो बताओ टोटल काम कितना होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि यहाँ पर हमने क्या परसेंट में दे रखा है, परसेंट में निकाल लिया इसको। अब ये तो टोटल कितना होगा हंड्रेड परसेंट होगा। टोटल काम कितना है हंड्रेड परसेंट है, और किससे करवाना है ए से करवाना तो भाग दे दो एफिशिएंसी से। टोटल काम कितना है हंड्रेड है, किससे करवाना है बी से करवाना तो भाग दे दो एफिशिएंसी से। टोटल काम कितना है हंड्रेड है, किससे करवाना सी से, तो इसकी एफिशिएंसी से इसको भाग दे दो, तो यहाँ से आ जाएगा तीस दिन, तीस दिन है तो दिन में आ जाएगा, और ये आ जाएगा पचास बट्टे तीन, और ये आ जाएगा सौ बट्टे तीन। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या, सौ बट्टे तीन, पचास बट्टे तीन और तीस, ऑप्शन ए इसका राइट होगा, ठीक है। जैसा जैसा प्रश्न में बोला गया वैसे वैसे करना है। अगला प्रश्न है 98 का, एक ठेकेदार ए बी तथा सी को काम पर लगाता है। सेम वैसा ही प्रश्न है जैसा हमने पिछला प्रश्न किया था, सेम वैसा ही है। वे तीनों उस काम को 10 दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। वे एक साथ काम शुरू करते हैं तथा अंतिम 60% काम को बी और सी करते हैं। जो अंतिम 60% काम है उसको कौन करता है, बी और सी करते हैं। इसका मतलब इससे पहले कितना परसेंट काम हो चुका है, 40% काम हो चुका है। अब ये 40% कौन करता है, ए केवल पहले दो दिन बी और सी के साथ काम करता है। इसका मतलब ये 40% काम किसने किया, बी और C, A plus B plus C ने किया। कितने दिन में, दो दिन में, क्योंकि ए ने दो दिन काम किया है तो दो दिन में इतना काम हो चुका है, ठीक है। बाकी का जो साठ, साठ परसेंट कौन करेंगे, बी प्लस सी करेंगे। सेम वैसा ही परसेंट जो पहले वाला क्या था, और काम छोड़ देता है। ए दो दिन काम करके काम छोड़ देता है, बी काम करने में सी से 20% कम समय लेता है। तो यहाँ पर बी और सी का समय का अनुपात आ जाएगा, फिर क्षमता का निकाल लेंगे। यदि पूरे काम के लिए तीन हजार रुपये मिलते हैं तो कम क्षमता वाले मजदूर को कितना वेतन मिलेगा। देखिए इससे पहले भी हमने ऐसे प्रश्न किए हैं कि ए बी सी में सी का हिस्सा याद करो, वहां पर क्या था, वहां पर समय क्या था, इक्वल था। समय इक्वल था तो हमने जो पैसा था वो एफिशिएंसी के रेशियो में बांट दिया।
अगर आपने पहले वाले वीडियो देखे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि जैसे मान लीजिए पैसा है वो किस आधार पर दिया जाता है, काम के आधार पर। जिस आदमी ने ज़्यादा काम किया उसको ज़्यादा पैसा मिलेगा, जिसने कम काम किया उसको पैसा कम मिलेगा। अब देखिए जैसे पैसा दिया जाता है, वो जो पैसा मिलता है, जो लाभ मिलता है, जो पैसा मिलता है, जो वेतन मिलता है, वो किस आधार पे मिलता है, वो मिलता है उसके काम के आधार पे। बताओ इसने किसने कितना ज़्यादा काम किया, और काम बराबर कितना होता है, एफिशिएंसी इंटू टाइम होता है, क्षमता गुणा समय होता है। एक आदमी की क्षमता कितनी है, मैं क्षमता का मतलब एक दिन में कितना करता है और टोटल कितने दिन काम किया। राम है वो एक दिन में दो यूनिट करता है, दस दिन में कितनी करेगा, बीस यूनिट। इसका मतलब राम ने टोटल कितना काम कर लिया, बीस यूनिट काम कर लिया। श्याम है एक दिन में करता है तीन यूनिट, आठ दिन में कितना करेगा, आठ या चौबीस। अब ये चौबीस है तो ये काम है। अब ये काम के आधार पे पैसा मिलेगा, क्षमता के आधार पे पैसा नहीं मिलता है, पैसा मिलता है काम के आधार पे। लेकिन, लेकिन अगर यहाँ पर टाइम अगर समान है तब यहाँ पर टाइम को हम हटा देते हैं, तो पैसा किसके ऊपर डिपेंड करेगा, एफिशिएंसी पर। इससे पहले जो हमने ऐसे प्रश्न किए थे वहां पर हमने पैसे को एफिशिएंसी के अनुपात में बांट दिया, क्योंकि समय क्या था, इक्वल था। उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ रहा। लेकिन यहां पर क्या है, समय इक्वल नहीं है। ए ने केवल दो दिन काम किया है, बी और सी उसको दस दिन काम करते हैं, तो आपको निकालना पड़ेगा टोटल कितना काम है, काम के आधार पर पैसा देना पड़ेगा। यहां पर आप एफिशिएंसी में उसको नहीं बांट सकते, ठीक है। तो प्रश्न सबसे पहले इसको दोबारा समझते हैं क्या है, फिर हम इसको प्रश्न को आपको बताता हूं। एक ठेकेदार ए बी सी को काम पे लगाता है, वे तीनों उस काम को दस दिन में कर सकते हैं, तो A plus B plus C है वो इस काम को दस दिन में कर देते हैं। इस दस दिन के दो हिस्से कर दिए, एक तो दो दिन वाला, एक आठ दिन वाला, ठीक है। दो दिन काम कौन करता है, A plus B plus C करते हैं, और यहाँ पर आठ दिन काम कौन करता है, बी प्लस सी करते हैं, क्योंकि ए ने केवल दो दिन काम किया, उसके बाद काम छोड़ दिया है। शेष काम बी प्लस सी साठ परसेंट, तो इससे पहले कितना काम हुआ, इससे पहले चालीस परसेंट काम हुआ, इससे पहले हुआ चालीस परसेंट है, और कितने दिन में, दो दिन में, दो दिन में चालीस परसेंट है, तो एक दिन में कितना करेंगे, चालीस बटे दो यानी बीस परसेंट है। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। तो A plus B plus C की क्षमता कितनी है, क्षमता का मतलब क्या होता है, पर डे या पर आवर पर मिनट है। दो दिन में इतना है तो पर डे कितने करेंगे, बीस परसेंट काम किया। अब बताओ शेष काम कितना बचा, साठ परसेंट है। ये साठ परसेंट काम कौन करेंगे, बी प्लस सी करेंगे। बी प्लस सी कितने दिन में, दो दिन तो हो चुका, अब टोटल काम कितने दिन में होता है, दस में, तो बताओ आठ दिन में, तो एक दिन में कितना करेंगे, सात पॉइंट पांच परसेंट। उम्मीद करता हूं यहां तक समझ में आ गया होगा। बी प्लस सी की क्षमता कितनी है, सात पॉइंट पांच है, तो बताओ बी प्लस सी की सात पॉइंट पांच है, टोटल कितनी है, बीस है, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, ए बराबर हो जाएगा बीस में से माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बारह पॉइंट पांच परसेंट आ जाएगा। ये ए की क्षमता हो गई है। अब मुझे बी की भी निकालनी है और सी की भी निकालनी है। बी प्लस सी की कितनी है, सात पॉइंट पांच है, तो यहां से मैं बी और सी का निकाल लूंगा। कैसे निकालूंगा, बी को काम करने में, बी को काम करने में सी से बीस परसेंट कम समय लगता है। ये जो रेशियो है समय का, टाइम का है, तो इसको अगर सौ लगता है तो इससे बीस कम लगेगा, तो ये हो जाएगा बीस से काटोगे तो चार पाँच। एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, पाँच अनुपात चार हो जाएगी। बी और सी की जो एफिशिएंसी है वो कितनी हो जाएगी, पाँच अनुपात चार हो जाएगी, यानी इसकी जो एफिशिएंसी है बी और सी की वो पाँच अनुपात चार हो जाएगी।
हमें क्या दे रखा है, बी प्लस सी की एफिशिएंसी 7.5 है, तो यानी 9 बराबर कितना है, 9 बराबर है 7.5% है। तो बताओ एक बराबर हो जाएगा 7.5% बट्टे 9 है, ये तो हो जाएगा। तो बी की निकालनी है तो एक बराबर ये है, तो इसको 5 से गुणा कर दो कितना हो जाएगा, 3 से काटोगे तो 3, 3 से काटोगे तो 2.5 है, 25 से गुणा करोगे 5 से तो 125 आता नहीं, 12.5 है, तो 12.5 बटे तीन परसेंट, ठीक है। और यहाँ से इसका निकालेंगे तो दो, सात पॉइंट पाँच बटे नौ है, तीन से काटोगे तीन, तीन से काटोगे तो दो पॉइंट पाँच है, मल्टीप्लाई करोगे चार से तो दस बटे तीन है, तो इसका कितना हो जाएगा दस बटे तीन परसेंट, दस बटे तीन परसेंट है। या बी की क्षमता आ गई, ए की भी आ गई है, तो अब हम इसको पर्सन को सोल्व कर लेंगे। अब इस पर्सन को हम सोल्व कर लेंगे। ये हमारा पास में ए है, ये बी है, ये सी है। सबसे पहले एफिशिएंसी बताओ, ए की एफिशिएंसी कितनी है, बारह पॉइंट पाँच परसेंट है। बी की एफिशिएंसी कितनी है, बारह पॉइंट पाँच बट्टे तीन है। सी की एफिशिएंसी कितनी है, दस बटे तीन परसेंट है, ठीक है। ये एफिशिएंसी है, यानी पर डे की बात कर रहा है, पर डे इतना काम करते हैं। तो बताओ किसने कितना काम किया, ए ने किया केवल दो दिन, तो बताओ दो दिन में कितना काम कर लेगा, ये टाइम है, और दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तब क्या आएगा, टोटल वर्क आएगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तब क्या आएगा, टोटल वर्क आपके पास में आ जाएगा। तो ये डबल हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, पच्चीस, इतना काम करेगा। और इसको गुणा करेंगे दस से तो कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस बटे तीन, इतना काम करेगा। और क्या पूछा आपसे, सबसे कम कार्य क्षमता, सबसे कम कार्य क्षमता किसकी है, इसकी क्षमता बारह पॉइंट पांच है, इसकी बारह पॉइंट पांच बटे तीन है, यानी तीन गुणा चार होता बारह, तो इसका मान चार से तो ज्यादा आएगा। दस बटे तीन है, तीन पॉइंट तीन, यानी इसकी क्षमता सबसे कम है, इसके बारे में पूछा है। ये भी दस दिन काम करेगा, दस दिन काम करेगा तो सौ बटे तीन है, यानी अब जो पैसा मिलेगा वो टोटल वर्क के आधार पर मिलेगा। और ये रेशियो आपके पास में आ गया है, इस रेशियो में पैसा मिलने वाला है, इस रेशियो में इसको पैसा मिलेगा। उम्मीद करता हूं समझ में आपको आ रहा होगा। थोड़ा सा कैलकुलेटिव पर्सन है, थोड़ी सी लेंदी है, बस लैंग्वेज इसकी लेंदी है थोड़ा, तो आपको मैं आराम से समझा रहा हूँ, इसलिए टाइम लग रहा होगा। पच्चीस से काट दो पाँच, पच्चीस से काट दो चार, तो यहाँ से आपके पास में कितना बचा वन, यहाँ पर फाइव बाई थ्री, यहाँ पर बचा फोर बाई थ्री है, एलसीएम कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो थ्री फाइव फोर है, यानी ए बी सी को पैसा मिलेगा इस रेशियो में। आपसे पूछा केवल सी का पूछा है, बताओ सी को कितना पैसा मिलेगा, चार मिलेगा, कितने में से मिलेगा, बारह में से, बारह में से मिलेगा चार है, टोटल है कितना पैसा, पैसा कितना है, तीन हजार है, तो आ जाएगा हजार रुपये मिलेंगे, हजार रुपये। नहीं समझ में आया तो यार फिर से देख लेना, बस कुछ नहीं है, जैसे जैसे लैंग्वेज है वैसे वैसे आपको पर्सन को करना है बस, ठीक है। अगला प्रश्न है नाइन्टी नाइन का है, तीन कुक को अस्सी बर्गर बनाने हैं, यानी तीन कुक है उनको काम क्या दिया गया है, अस्सी बर्गर बनाने का काम दिया गया है। तो हर मिनट में तीनों मिलकर, तीनों, तीनों हर मिनट में बीस बर्गर बनाते हैं, यानी तीनों मिलकर, आप ये समझिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ये तीनों मिलकर, तीनों मिलकर हर मिनट में 20 बर्गर बनाते हैं, यानी प्रत्येक मिनट का मतलब यहाँ पर एफिशिएंसी दे रखी है, तीनों की एफिशिएंसी कितनी है, 20 बर्गर पर मिनट है। पहला कुक काम को शुरू करता है, करते हुए 20 बर्गर 3 मिनट से कुछ ज्यादा समय में बनाता है। एग्जैक्ट टाइम हमें नहीं दे रखा। 20 बर्गर 3 मिनट से कुछ ज्यादा समय में बनाता है, एक पहला वाला जो कुक है उसकी बात कर रहा है, एग्जैक्ट टाइम नहीं दे रखा, 3 से कुछ ज्यादा समय लेता है, 20 बर्गर बनाता है। तो बताओ शेष काम, टोटल काम करना कितना है, 80 बर्गर बनानी है, 20 तो बन चुकी है, बताओ बची कितनी, 60 है। वो दूसरा और तीसरा कुक बनाता है, पूरा काम खत्म 8 मिनट में हो जाता है। 8 मिनट में से कुछ समय यहां पर लिया जो 3 से ज्यादा है, और फिर कुछ बी और दूसरे और तीसरे ने ले लिया। पहला कुक है 160 बर्गर कितने समय में बनाएगा, इसका मतलब आपको सबसे पहले एफिशिएंसी निकालनी है कि जो कुछ किसका पूछा है, पहला कुक, तो पहले कुक की एफिशिएंसी कितनी है, कितनी वो बर्गर बनाता है, तो आपसे पता चल जाएगा। यहां से कैसे निकालेंगे, तो हम यहां से निकालेंगे, आपको दे रखा है तीनों की क्षमता दे रखी है, यानी पहला ये A plus B plus C है, ठीक है, तीन कुक है, पहला दूसरा तीसरा है, इसकी एफिशिएंसी कितनी है, 20 बर्गर पर प्रति मिनट, मिनट है क्या, हाँ पर मिनट, ये इसकी क्षमता ही तो है, इसकी एफिशिएंसी तो है, ये इसकी क्या एफिशिएंसी है, A plus B plus C की एफिशिएंसी ये दे रखी है, ठीक है। और एफिशिएंसी बराबर कितना होता है, एफिशिएंसी बराबर होता है टोटल वर्क कितना काम किया गया है और बटे टेकन टाइम कितना समय लिया गया है, ये होती है एफिशिएंसी, ठीक है। अब क्या दे रखा है, पहला कुक काम शुरू करता है 20 बर्गर बनाता है, पहले कुक कोई काम करता है तो बताओ कितनी बर्गर बनाता है, पहला कुक यानी ए है तो 20 बर्गर बनाता है, कितने समय में बनाता है हमें नहीं पता, माना एक्स में बनाता है, ये एक्स क्या है, टाइम है, तो पर मिनट यानी 20 बटे एक्स ये क्या होगी, इसकी क्षमता होगी, क्षमता बराबर होता है कुल काम, बताओ कितना काम किया, 20 बर्गर बनाई कितने समय में, एक्स में, तो एक मिनट में कितने बनाएगा, 20 बटे एक्स, ये इसकी एफिशिएंसी होगी। प्लस शेष काम कितना बचा, 60 बर्गर, ये कौन बनाएंगे, बी प्लस सी, कितने समय में, टोटल टाइम कितना, 8 मिनट है, 8 मिनट में से एक्स तो ये इसने ले ली तो बची कितनी, 8 माइनस एक्स है, और ये क्या है, एफिशिएंसी, और जब तीनों की एफिशिएंसी को जोड़ दोगे तो कितना आनी चाहिए, 20 बर्गर पर मिनट आनी चाहिए। एफिशिएंसी है, एफिशिएंसी बराबर होता है काम किया और कितना समय लिया, ठीक है। अब यहाँ से एक ही वेरिएबल है, एक्स है, एक्स का मान आपके पास में आ जाएगा, यहाँ से एक ही तो वेरिएबल है, एक्स है, इसका मान आ जाएगा, इसको सोल्व कर लो, तो ऐसे 20 से काट देंगे, ऐसे काट सकते हैं क्या, काट सकते हैं, बेसिक कैलकुलेशन बता रहा हूँ। यहाँ से 20 कॉमन ले लेना, यहाँ पर बचेगा 1, यहाँ पर बचेगा 3 है, 20 कॉमन लेने के बाद में 20 से 20 काट सकते हैं, तो यहाँ पर आपके पास में बचा है 1 upon x plus three upon eight minus x और इक्वल में 1 है, एलसीएम क्या आ जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा एट माइनस एक्स है प्लस थ्री एक्स है, इक्वल में आ जाएगा एक्स एट माइनस एक्स है। क्या किया हमने, एक्स एट माइनस एक्स है, क्या ले लिया, एलसीएम ले लिया, एलसीएम लेने के बाद में इसको सोल्व किया है, तो यहाँ से मैं इसको डायरेक्ट लिख देता हूँ, यहाँ पर क्या आ जाएगा, Eight x minus x square आ जाएगा। बस इसे कैलकुलेशन करनी है, ये इधर आएगा तो किसका हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, एक्स स्क्वायर है, और एट एक्स इधर आएगा तो किसका हो जाएगा, माइनस का, तो माइनस का नौ और कितना बचेगा, सिक्स एक्स बचेगा, प्लस का एट है, ये जीरो। तो अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गए तो इसका मान कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा और दो आ जाएगा। एक्स का मान कितना आ जाएगा, चार और दो। ये निकालना मैं आपको बता चुका हूँ। क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सोल्व करते हैं मैं आपको बता, बता चुका हूँ। सिक्स के ऐसे दो पार्ट कर लो कि जोड़ने पर तो माइनस का छः आए और मल्टीप्लाई करने पर क्या आए, एट आए। इनका कोएफिशिएंट एट और इंटू वन एट आना चाहिए। तो माइनस का चार और माइनस का दो दोनों को जोड़ोगे तो माइनस का छः, मल्टीप्लाई करोगे माइनस चार इंटू माइनस टू कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, बिल्कुल सही है। उसके बाद में साइन चेंज कर दो, माइनस है तो प्लस है तो प्लस और माइनस है, तो माइनस का चार माइनस का दो आया था उसको प्लस का कर लिया, प्लस का चार प्लस का दो है, इसके कोएफिशिएंट से भाग दे देते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक्स का मान आपके पास में आ गया चार व दो, लेकिन प्रश्न में बोला गया है कि इसका मान तीन से ज़्यादा है, तीन मिनट से, तो ये तो हो नहीं सकता, तो एक्स बराबर कितना है, चार है, एक्स बराबर कितना है, चार है। तो जो पहला जो कुक है, पहला कुक है वो बीस बर्गर बनाता है कितने समय में, एक्स समय, एक्स का मतलब कितना, चार है, तो इसको भाग दे देंगे चार से, इसका मतलब है वो पांच बर्गर पर मिनट बनाता है। इसकी क्षमता कितनी है, पांच बर्गर पर मिनट है। अब आपके पास में उसकी एफिशिएंसी आ गई है, बताओ टोटल कितना काम करवाना है, टोटल काम करवाना है एक सौ साठ बर्गर बनवानी है, एक सौ साठ बर्गर बनवानी है किससे, पहले कुक से, उसकी क्षमता कितनी है ये, तो कितना आ जाएगा, थर्टी टू मिनट आ जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट होगा, थर्टी टू मिनट। अगला प्रश्न है, सी की कार्य क्षमता ए से दोगुनी है तथा बी से तीन गुनी है। अकेला ए उसी काम को बारह दिन में पूरा करता है। यदि वे एक साथ जोड़े में कार्य करते हैं तथा पहले दिन ए प्लस बी, दूसरे दिन बी प्लस सी, तीसरे दिन ए प्लस सी तथा इसी प्रकार आगे क्रम चलता रहता है, तो काम को पूरा होने में कितने दिन का समय लगेगा। ये ऑल्टरनेट डेज वाला प्रश्न आ गया। जैसे जैसे आपको प्रश्न में बोला गया वैसे वैसे आप इसको लिख लो। जैसे जैसे में बोला गया ना, क्या दे रखा है, सी की कार्य क्षमता वो ए से दोगुनी है तथा बी से तीन गुनी है। तो सी की जो कार्य क्षमता है वो ए से दो गुनी है, अगर इसकी कार्य क्षमता वन है तो इसकी कितनी है, टू है। और सी की जो कार्य क्षमता है वो बी से तीन गुनी है, इसकी अगर वन है तो थ्री है। तो अब आप यहाँ से देखिए कि सी की कार्य क्षमता यहाँ से कितनी है, दो है, यहाँ से कितनी है, तीन है। तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि इसकी कार्य क्षमता अलग अलग हो। तो कार्य क्षमता को क्या करेंगे, इक्वल बनाएंगे। इक्वल बनाने के लिए क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री से, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे टू से। तो अब आपके पास में यहाँ से ए और बी सी तीनों की क्षमता आ जाएगी। मल्टीप्लाई किया तीन से तो कितना आएगा, तीन आ गया। इसको मल्टीप्लाई किया तीन से तो छः है, तो ये छः और ये दो। अब आपके पास में ये आ गई ए बी सी की क्षमता आ गई है, ए बी सी की क्षमता आपके पास में आ गई है, ठीक है। ए उसी काम को बारह दिन में कर सकता है, तो बताओ इसकी क्षमता कितनी है, तीन है। बारह दिन में कितना काम करेगा, थर्टी सिक्स यूनिट है, यानी टोटल वर्क कितना हो गया, थर्टी सिक्स यूनिट हो गया।
टोटल वर्क कितना होगा, 36 यूनिट हो गया। अब आपको जैसे जैसे प्रश्न में बोला गया है कि पहले दिन काम कौन करता है, फर्स्ट डे, सेकंड डे और थर्ड डे बात करते हैं। फर्स्ट डे काम करेगा ए प्लस बी, कितना काम करेगा, 5 unit. Second day B plus C 8 unit है। फिर A plus C, A plus C 9 unit है। तो बताओ इस प्रकार से तीन दिन में, तीन दिन में कितना काम हो गया, तेरह नौ बाईस यूनिट, बाईस यूनिट काम हो गया तीन दिन में। तीन दिन में कितना काम हो गया, 22 यूनिट काम हो गया है। अब बताओ काम बचा कितना है, 14 यूनिट काम बचा है। कितना बचा है इसमें, 22, 14 यूनिट काम इसमें बचा हुआ है। तो अगले दिन कौन आएगा, चक्कर कंप्लीट होगा तो फोर्थ डे, चौथे दिन कौन आएगा, 5 यूनिट काम होगा। अब कितना हो गया, 27 यूनिट काम हो गया। फिर अगले दिन काम कितना होगा, 8 होगा, 27 यूनिट काम हो गया तो बचा कितना इसमें, 9 काम बच गया इसमें। कितना काम बच गया, 9। तो अब अगले 4 दिन है तो पांचवें दिन ले लो, पांचवें दिन काम कौन करेगा, 8, तो इसमें 8 और जोड़ दो, 35 यूनिट है। अब 5 दिन हो गए, 35 यूनिट काम हो चुका है। बताओ बचा कितना, 1 यूनिट काम बचा। अब अगले दिन कौन आएगा, छठवें दिन आएगा, थर्ड डे 9 यूनिट काम होगा। काम बचा हुआ कितना है, एक काम बचा हुआ है। पूरे दिन में कितना होता है, 9 होता है, तो कितना टाइम लगेगा, 1/9 दिन। तो 5 सही 1/9 दिन लगेंगे, 5 सही 1/9 दिन है। ऑप्शन सी इसका राइट होगा, 5 सही 1/9 दिन इसमें लगेंगे। जैसे जैसे आपको प्रश्न में बोला गया ना वैसे वैसे आपको इसमें लिखना है। यहां से सबसे पहले क्या किया, इनकी एफिशिएंसी निकाली, ए बी सी की कितनी एफिशिएंसी है, टोटल काम कितना है। और उसके बाद में जैसे जैसे बोला गया कि ए प्लस बी करेगा तो तीन प्लस दो पाँच है, फिर आठ है, फिर नौ काम होगा। 3 दिन में कितना काम होता है इसके अंदर, 3 दिन में 22 होता है, फिर अगले दिन क्योंकि 22 दूनी चौवालीस है वो तो ज़्यादा हो जाएगा इसमें, वो ज़्यादा हो जाएगा। फिर अगले दिन कौन आएगा, फोर्थ डे 5 काम होगा, उससे अगले दिन काम कौन होगा, 8 काम होगा। फिर अब काम कितना बचा हुआ, 1 यूनिट बचा हुआ है। पूरे दिन में कितना होता है, 9 होता है, तो 1/9 आ जाएगा। काम बचा हुआ 1 है, टोटल पूरे दिन में होता है 9, तो 1/9 है, तो 5 सही 1/9 दिन। ए बी का 3/4 काम बी के 5/6 समय में करता है। यदि दोनों 10 दिनों में पूरा काम करते हैं तो ए उसे काम को कितने दिन में पूरा करेगा। ए है वो बी का 3/4 काम है, बी का 3/4 काम है, तो बी जितना काम करता है उसका 3/4 है, तो बी अगर 4 काम करता है तो उसका 3। यानी हमने फॉर्मूला कौन सा, वो एम डी एच वाला ना, एम डी एच वाला फॉर्मूला अपॉन में कितना आता है, डब्ल्यू आता है। ये एम डी यहाँ पर 1 1 1 है और ये 2 2 एस टू, ये अपने पिछले क्लास में बताया था, वही आपको पुट करना है। नीचे काम लिखना है, ऊपर आदमियों की दिनों की संख्या वगैरह जो दे रखा है। तो ए है वो बी का 3/4 काम है, बी करता है 4, उसका 3/4 कितना आ जाएगा, 3 काम। बी के 5/6 समय में, तो बी अगर उस काम को करता है 6 दिन में तो 6 का 5/6 कितना हो जाएगा, 5 है, तो वो इतने समय में करता है।
उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। यहाँ पर तो वर्क आता है, ऊपर आता है टाइम आता है, तो जैसे जैसे आपको दे रखा वैसे वैसे हमने लिख लिया। वो मैंने आपको बताया भी था फ्रैक्शन को पढ़ते कैसे हैं। बी का तो ये इससे, इससे रिप्रेजेंट करेगा और इसको रिप्रेजेंट करेगा ये। बी के पाँच बटा छः है तो ये इसको रिप्रेजेंट करेगा और ये ऊपर वाला रिप्रेजेंट करेगा इसको, नज़दीक वाला डिनोमिनेटर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो यहाँ से इनकी एफिशिएंसी आ जाएगी, तो यहाँ से कटेगा क्या, नहीं कटेगा, तो आपके पास में आ जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे या दो से काट देते हैं, दो और ये तीन, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दस ए क्रॉस मल्टीप्लाई और नौ बी है, तो बताओ यहाँ से ए प्लस ए और बी का रेशियो कितना आ जाएगा, नौ अनुपात दस। ए और बी का रेशियो होगा नौ अनुपात दस आ गया, ठीक है, नाइन रेशियो टेन है। दोनों दस दिनों में काम पूरा करते हैं, दोनों मिलकर कितना करेंगे उन्नीस, और दस दिन में कितना करेंगे एक सौ उन्नीस नब्बे, एक सौ नब्बे, इतना काम हो गया। तो ए उस काम को कितने दिन में करेगा, ए करेगा नौ यूनिट है तो नौ दिन अठारह, बता कितना एक और ये एक बटा इक्कीस, एक बटा नौ, ऑप्शन ए इसका राइट होगा, इक्कीस एक बटा नौ है। ए बी की तुलना में तीन गुना अच्छा कारीगर है। सी अकेले एक घर को पेंट करने के लिए अड़तालीस दिनों का समय लेता है। एक साथ काम करते हुए ए बी और सी को उस घर को पेंट करने में सोलह दिन लगते हैं, तो उस घर को पेंट करने के लिए बी को अकेले कितने दिन लगेंगे? भाई टोटल काम कितना है और बी से करवाना तो बी की क्षमता निकाल लो, बस सीधा सा कॉन्सेप्ट है यही। ए है वो बी की तुलना में तीन गुना अच्छा कारीगर है, ए है वो बी की तुलना में तीन गुना अच्छा कारीगर है, तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो हो गया थ्री रेशियो वन है। सी अकेले एक घर को पेंट करने के लिए अड़तालीस दिनों का समय लेता है। एक साथ काम करते हुए ए बी सी उस घर को सोलह दिन में, यानी तीनों मिलकर तो करते हैं सोलह दिन में, यहाँ पर तो तीनों आ गए, और कौन है इसमें सी अकेला, लिख लेता हूँ चलो मैं, ए बी और सी है वो लेते हैं, कितना लेते हैं इसमें ए बी सी सोलह दिन में, और सी अकेला कितने में करता है अड़तालीस दिन में। तो यहाँ से आपके पास में कितना आ गया अड़तालीस आ गया, ये एफिशिएंसी आ गई तीन आ गई, ये आ गई एक है, ठीक है। अब यहाँ से आपके पास में क्या पूछा है, बी कितने दिन में करेगा, तो बी की एफिशिएंसी चाहिए आपको, चाहिए कि बी की एफिशिएंसी कितनी है। तो यहाँ से हमारे पास में है, अगर मैं तीनों में से माइनस कर देता हूँ सी का, तो ए प्लस बी की कितनी आ जाएगी दो यूनिट, ये अगर एक है तो ये दो बचेगी ना, तभी तो तीन होगी इसके अंदर। तो यहाँ से इसको मान लेते हैं थ्री एक्स, इसको मान लेते हैं एक्स है, बताओ इनका जोड़ेंगे तो आ जाएगा फोर एक्स है, फोर एक्स बराबर कितना है टू है, तो बताओ एक्स बराबर कितना हो जाएगा वन बाई टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा वन बाई टू। तो इसका वन बाई टू यानी ये तो हो जाएगी तीन बटे दो एफिशिएंसी ए की, और ये हो जाएगी वन बाई टू, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा दो आ जाएगा। अब आपके पास में ए और बी सी तीनों की एफिशिएंसी आ गई है। टोटल काम कितना अड़तालीस से किससे करवाना है बी से करवाना है, बी की क्षमता कितनी है एक बटा दो, ये दो ऊपर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। ऑप्शन सी इसका राइट होगा। जैसे जैसे प्रश्न में बोला गया है वैसे वैसे आपको इसमें करना है।
103 का है, सी बी की तुलना में 5 गुना उत्पादक है, यानी कार्य क्षमता की बात की गई है। ए को एक कार्य पूरा करने में 60 दिन लगते हैं, यदि बी ए बी उसमें क्या है, in how many days B A B and C, यहाँ पर बी आएगा, ए बी और सी एक साथ काम करते हैं तो वे 12 दिनों में वह कार्य पूरा कर सकते हैं। अकेले काम करते हुए बी कितने दिनों में वह काम पूरा कर सकता है? तो सी है वो बी की तुलना में, सी है वो बी की तुलना में 5 गुना अच्छा उत्पादक है, इसका मतलब ये रेशियो हो गया फाइव रेशियो वन का। ए को एक कार्य पूरा करने में 60 दिन लगते हैं, तो ए को तो लगते हैं 60 दिन लगते हैं और तीनों को लगते हैं इसमें A plus B plus C को लगते हैं 12 दिन है। तो बताओ एलसीएम कितना आ गया, 60 आ गया। तो ये यूनिट 1 है, ये यूनिट कितनी है, 5 है। तो यहाँ से बताओ ए की क्षमता अगर ये 1 है तो बताओ बी प्लस सी कितनी हो जाएगी, 4 हो जाएगी, 4 हो जाएगी। अब आपको यहाँ से इसका रेशियो दे रखा है, तो ये इसको मान लेते हैं फाइव एक्स, इसको मान लेते हैं एक्स, टोटल कितना होता है सिक्स एक्स है। सिक्स एक्स बराबर अभी हमने कितना निकाला, 4 निकाला, तो बताओ एक्स बराबर हो जाएगा चार बटे छः यानी दो बटे तीन, एक्स बराबर हो जाएगा दो बटे तीन है। तो बताओ इसकी क्षमता कितनी हो जाएगी, बी की दो बटे तीन हो जाएगी। किसका पूछा आपसे, बी का पूछा है, बी की क्षमता हमारे पास में आगे दो बटे तीन है। टोटल काम कितना है, 60 है, किससे करवाना है, बी, बी से करवाना है तो दो बटे तीन नब्बे दिन में। ऑप्शन सी इसका राइट होगा। जो आपसे पूछा सिर्फ आप बस उसी पर ध्यान दो। अगला प्रश्न देखिए, ए किसी काम को करने में ए प्लस बी से 27 घंटे ज्यादा लेता है। अभी अच्छा कॉन्सेप्ट है, अब ये दो तीन जो प्रश्न आएंगे ना वो अच्छा कॉन्सेप्ट है, बेस्ट, इससे आप और भी प्रश्न सोल्व कर सकते हो। अभी मैं आपको थोड़ा बताता हूं इसके बारे में। ए किसी काम को करने में ए प्लस बी से 27 घंटे ज्यादा समय लेता है, बी उसी काम को करने में ए प्लस बी से 3 घंटे ज्यादा समय लेता है, तो ए अकेला उस काम को कितने दिन में समाप्त करेगा। देखो क्या कॉन्सेप्ट है, समझो। आपको दे रखा है कि ए प्लस बी मिलकर किसी काम को करते हैं टी दिन में, ध्यान समझना, ए प्लस बी मिलकर किसी काम को करते हैं टी दिन में, ठीक है। फिर आपको दे रखा ए अकेला, ए अकेला उस काम को करता है टी प्लस एक्स में, ठीक है। बी अकेला उस काम को करता है टी प्लस वाई दिन में, यानी दोनों मिलकर करते हैं टी में। फिर ए अकेला करेगा टी में कुछ जोड़ दो और बी करेगा टी में कुछ जोड़ दो, तो बरा-, टी बराबर डायरेक्ट आपके पास में आ जाएगा root x into Y, root x into Y. इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। अगर आपको कभी दे रखा कि ए प्लस बी अगर किसी काम को टी दिन में करते हैं, ए अकेला करता है टी प्लस एक्स में, बी अकेला करता है टी प्लस वाई में, यानी टी के फॉर्म में टी में टी से कुछ ज्यादा और टी से कुछ ज्यादा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर कितना ज्यादा है टी से एक्स, यहाँ से कितना वाई, तो under root x into Y है, ठीक है। अब इस प्रश्न को हम सोल्व करते हैं इसी से।
क्या दे रखा है, ए किसी काम को करने में ए प्लस बी से सत्ताईस घंटे ज़्यादा लेता है, यानी जितना ए प्लस बी लेते हैं उससे सत्ताईस घंटे ज़्यादा, यानी टी प्लस सत्ताईस। मैं ये मान के चलता हूँ कि ए प्लस बी इस काम को करते हैं टी घंटे में, ठीक है। हालांकि लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, बाकी आप तो इसको मेंटली कैलकुलेट कर सकते हो। बी उसी काम को करने में ए प्लस बी से तीन घंटे ज़्यादा लेता है, यानी टी प्लस थ्री। एक बार समझने के लिए हमने इसको ले लिया। तो मैंने आपको क्या बताया था, टी बराबर कितना होता है, टी बराबर होता है कितना ज़्यादा है, सत्ताईस ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, तीन ज़्यादा है, इक्यासी, इक्यासी का मतलब नौ है, नौ घंटे। टी का मान कितना होगा, नौ घंटे हो गया। तो आपको इतना लिखने की जरूरत भी नहीं थी, बस समझाने के लिए बता रहा हूँ। डायरेक्ट आप सत्ताईस गुना तीन इक्यासी इक्यासी, टी बराबर आ जाएगा, नौ आ जाएगा। ए अकेला उस काम को कितने समय में करेगा, ए अकेला कितना करता है, टी प्लस नाइन है, तो टी बराबर कितना है, टी प्लस सत्ताईस है, sorry nine plus twenty seven है, थर्टी सिक्स है। तो ऑप्शन सी इसका राइट होगा, ऑप्शन जो सी है वो इसका राइट होगा, थर्टी सिक्स डेज। आज का लास्ट प्रश्न है, ए और बी को मिलकर काम करने में जितना समय लगता है, ए को अकेले वह काम करने में चार दिन अधिक लगेंगे, बी को अकेले वह काम करने में सोलह दिन अधिक लगेंगे। यदि वो दोनों मिलकर काम करें तो काम को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे। सेम वही प्रश्न है, ए और बी को मिलकर काम करने में जितना समय लगता है, ए को अकेले वह काम करने में चार दिन अधिक लगता है। यानी आपको यहाँ पर, यहाँ पर दे रखा है कि चार दिन अधिक लगते हैं ए वाले में, ए वाले में प्लस का चार लगता है, ठीक है। बी वाले में कितना लगता है, प्लस के सोलह दिन लगते हैं। तो सबसे पहले निकालेंगे टी, क्योंकि यहाँ पर क्या है, T plus A, T plus है, तो टी बराबर कितना हो जाएगा, चार गुणा सोलह, तो चौंसठ यानी आठ है। तो टी का मान कितना होगा, आठ होगा। यदि वो दोनों मिलकर काम करें तो काम कितने दिन में पूरा हो जाएगा, मिलकर कितने दिन में करते हैं, टी दिन में करते हैं, तो आठ में आ जाएगा, क्योंकि मिलकर तो कितने में करते हैं, टी में करते हैं। फिर ए कितना करेगा, T plus four, T plus sixteen है, तो हमें टी का मान पूछा था, टी का मान तो हमें यहां से निकाल लिया, एट आ जाएगा। तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही है, ठीक है। बाकी जो एम डी एच फॉर्मूले वाले हैं वो बाकी हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा। और देखो क्या है कि थोड़े धीरे धीरे, जैसे हमने ये सातवीं आठवीं क्लास होगी शायद मेरे हिसाब से, छठी या सातवीं क्लास है टाइम एंड वर्क की, तो हमने इसमें अच्छे लेवल के प्रश्न भी लिए हैं। तो हो सकता है कुछ प्रश्न आपको थोड़े से कंफ्यूजिंग लगे होंगे, थोड़े लेंथी लगे होंगे, कैलकुलेटिव हैं, तो हम इसमें सारे टाइप के प्रश्न करेंगे। और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया तो एक बार फिर से देख लेना उस प्रश्न को, ठीक है। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।